Hello guys, welcome to my channel KathaKar. यहाँ मैं आपके लिए कुछ प्रसिद्ध लेखकों के उपन्यास प्रस्तुत करूँगी। हम में से बहुत से लोगों को उपन्यास पढ़ने का बहुत शौक़ होता है, मगर हम वक्त की पाबंदियों की वजह से, जॉब की वजह से और बहुत सारी चीज़ों की वजह से हमें शौक़ पूरा नहीं कर पाते हैं। मैं भी उन्हीं में से एक हूँ। मैंने कुछ वक्त पहले ऑडियो audiobook सुनना शुरू किया था और मुझे एक चीज़ समझी थी कि यूट्यूब पे हिंदी ऑडियो बुक्स काफ़ी कम है। सो मैं मेरी तरफ से, मेरे तरह और कई लोगों के लिए यूट्यूब चैनल शुरू कर रही हूँ। ये ऑडियो बुक्स आप कभी भी सुन सकते हैं, जॉब पे, ट्रैवलिंग करते वक्त, खाना पकाते वक्त और बहुत सारी चीज़ों चीज़ें करते वक्त, आपकी अपनी सुविधा के अनुसार। मैं एक चीज़ यहाँ पे बता देना चाहती हूँ कि मैं प्रोफेशनल स्टोरी रीडर नहीं हूँ, पर मैं आशा करती हूँ कि मेरी आवाज़ में आप उपन्यास सुनना पसंद करेंगे। और अगर आपको मेरी प्रस्तुति पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए। आप आपके मनपसंद उपन्यास के नाम मुझे कमेंट में बता सकते हैं ताकि मैं वो आपके लिए पढ़ पाऊँ। धन्यवाद। तो आज हम शुरू करेंगे Surendra Mohan Pathak के उपन्यास से One Way Street, chapter one. मैं अपने ऑफिस के भीतरी कक्ष में बैठा अपने पिछले वर्ष के इनकम टैक्स के हिसाब किताब में माथा पच्ची कर रहा था, जबकि रजनी ने भीतर कदम रखा। मुझे मसरूफ़ पाकर वो दरवाजे पर ही ठिठक गई। उसके चेहरे पर सकपकाहट के भाव आए और फिर बड़े कातिलाना अंदाज से उसकी धार धार भवें उठी। इतनी एकाग्रता से कागज़ कलम से जूझते उसने पहले कभी मुझे देखा नहीं था। रजनी मेरी सेक्रेटरी थी, जो कि मेरे गैर हाजिरी में मेरा दफ्तर संभालती थी। और कौन संभालती? मेरे अलावा एक वही तो थी मेरे डिटेक्टिव एजेंसी के ऑफिस की मुलाजमत में। रजनी कोई एक 22 साल की बहुत ही खूबसूरत, भली मानस और नेक नियत लड़की थी। पिछले एक साल में ही मैं उसका ऐसा मोहताज बन गया था कि अपने बाएं हाथ के बिना अपनी कल्पना कर सकता था। रजनी के बिना अपनी फर्म यूनिवर्सल इन्वेस्टिगेशन की कल्पना नहीं कर सकता था। इम्तिहान शायद परसों ही है, वो बड़े सहज भाव से बोली। इम्तिहान? मैं सकपकाया। जिसकी आप इतनी तल्लीनता से तैयारी कर रहे हैं। मैंने आँख भर कर उसे देखा। कितनी खूबसूरत थी कमबख्त। आपने जवाब नहीं दिया? वो अपना निचला होठ चुभलाती हुई बोली। इधर आ, मैं बोला।
वो चौखट पर से हटी और मुस्कुराते हुए मेरे करीब पहुँची। नमस्ते कर। इस वक्त। क्या हुआ है इस वक्त को? हुआ तो कुछ नहीं, लेकिन ये कोई नमस्ते करने का वक्त है। नमस्ते तो प्रातः काल होती है, जबकि ऑफ़िस में कदम रखा जाता है। अगर आप अपने दिमाग पर ज़ोर देने का मुश्किल काम कर पाए तो आपको याद आएगा कि सुबह मैंने नमस्ते कर दी थी। आपके ऑफ़िस में कदम रखते ही जो पहला काम मैंने किया था, वो यही था। एक तारीख में कोई एक काम दोबारा करने से तेरा कोई व्रत टूटता है? ऐसा तो नहीं है। तो फिर? तो फिर? उसने बड़ी अदा से दोनों हाथ जोड़े और मधुर स्वर में बोली, नमस्ते सर। सर सराय बिना नमस्ते कर। नमस्ते। शाबाश। अब एक पप्पी दे। वो हँसी। पता नहीं कैसी सेक्रेटरी है तू। कोई इंस्ट्रक्शन ठीक से फॉलो नहीं कर सकती। काम कोई बताता हो, करती कोई है। कहाँ पप्पी देने को और दिखा दिया हंस के। वो निचला होठ दबाकर फिर हँसी। मैं तुझे हंसने की तनख्वाह देता हूँ। मैंने नकली झुंझलाहट ज़ाहिर की। नहीं, ये काम तो मैं फ्री में करती हूँ। समझ लीजिए कि आपको बोनस देती हूँ। तो तू तू मुझे बोनस देती है? हाँ, वो शान से बोली। तनख्वाह के बदले में पूरा काम करती हूँ, ऊपर से हंस के दिखाती हूँ। ये बोनस नहीं तो क्या हुआ? अरे बोनस मालिक मुलाजिम को देता है, ना कि मुलाजिम मालिक को। यानी कि जो वो बोनस देता है वो मालिक है। हाँ, फिर तो मैं मालिक हुई। मालिक तो तू ही है, मैं आह भर कर बोला। किसे इनकार होगा तेरी मुलाजमत से, तेरी गुलाम, गुलामी से? लगे बहकने। इतना कल्याण तो तू इसीलिए कर रही है ना कि तुझे पप्पी देने जैसा एक मामूली काम न करना पड़े। ये मामूली काम है? अरे सिंपल पप्पी मामूली काम ही है। मैं कौन सा high speed, high voltage, high calorie पप्पी मांग रहा हूँ? सबूत नहीं चाहती मिस्टर कोहली, तस्दीक चाहती हूँ, सिर्फ तस्दीक चाहती हूँ और उस कलमुही की शिनाख्त चाहती हूँ जिस पर मेरा पति आजकल फ़िदा है। आप बस इतना करके दीजिए कि वो औरत कौन है, कहाँ पाई जाती है और मेरा पति उसे कहाँ मिलने जाता है। उसके अलावा और किस किस से मिलता है। बाकी सब मैं खुद संभालूँगी। क्या करेंगी आप? वो मैं आपको बताना ज़रूरी नहीं समझती। आप तलाक हासिल करने की कोशिश करेंगी? डोंट टॉक नॉनसेंस. ये तो उसका काम और आसान करना होगा। जो काम मेरा पति इस वक्त छुप छुप कर कर रहा है, तलाक से वो उसको खुल्लम खुल्ला करने लगेगा। तो क्या करेंगी? दैट्स माय बिजनेस. ओके, अब बताइए कौन है आपके पति और क्या करते हैं वो?
नाम लक्ष्मीकांत सिब्बल है। एक्सपोर्ट का बिज़नेस है। गढ़ी में ऑफ़िस है, लेकिन आपको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा मांगना मंगतों का काम होता है जनाब अली। चल मैं मंगता ही सही। फिर मेरा स्वर नाटकीय हो उठा। मैंने अपना एक हाथ सामने फैलाया और बोला, एक पप्पी का सवाल है बीबी, तू एक पप्पी देगी, वो दस लाख देगा। जो दे उसका भी भला हो, जो ना दे उसका भी भला। वो ज़ोर से हँसी। मैं कुछ क्षण घूरता रहा और फिर डपट कर बोला, हंसना बंद कर। तत्काल उसने होठ भींचे, लेकिन उसकी आँखें फिर भी हंस रही थी। वैसे वैसे हैरान हो रही होगी, मैं बोला। किस बात पर? कि मैं आज सुबह से ही दफ्तर में मौजूद हूँ और अभी टलने का कोई इरादा नहीं रखता हूँ। इसमें हैरानी की क्या बात है? ऑफ़िस आपका है, मर्ज़ी आपकी है। भले ही कभी आए, कभी जाए। आकर चले जाए, यहाँ टेबल की बगल में दिन भर यहीं जमे रहे या रात के लिए यहाँ टेबल की बगल में चार पाई डाल ले, वगैरह। आई बड़ी वगैरह वाली। तू तो यही चाहती होगी कि मैं यहाँ आऊँ ही नहीं, या आके बस चला जाऊँ। क्यों भला? ताकि तेरी फुल चांदी हो जाए। अपने बॉयफ्रेंड को पक्का यहाँ बुला कर रख ले। आप जब जानते ही हैं सब कुछ तो यहाँ लंगर डाले क्यों बैठे हैं? मैंने निगाहों से भाले बर्चियाँ बरसाते हुए उसे घूरा। उसके कान पर जू भी न रहेंगी। उसका कोई बॉयफ्रेंड का ज़िक्र हम दोनों के बीच चुहलबाजी का सदाबहार विषय था। एक बार मैं दांत पीसता हुआ बोला, सिर्फ़ एक बार वो मेरे काबू में आना आ, आ जाए, फिर देखना कि मैं, फिर क्या करोगे आप? कमीने के ऐसे कलपुर्जे अलग करूँगा कि दुनिया का टॉप का मैकेनिक भी उसे रीअसेंबल नहीं कर सकेगा। वो रैम्बो है, वो चेतावनी भरे स्वर में बोली। पहले भी खबरदार किया था, मैंने भी खबरदार किया था तुझे। मैं भी कुंती नंदन भीमसेन सुत वीर घटोत्कच हूँ। उसकी बेसाख्ता हँसी छूटी। लगते हो आप सूरज से घटोत्कच, फिर वो बोली, ठहर जा कमबख्त, तुझे घटोत्कच कहती है, मुझे घटोत्कच कहती है। मैं कहाँ कहती हूँ, आप खुद ही कहते हो अपने आप को।
अरे मैं अपने आप को कुछ भी कहूँ, तेरा क्या मतलब है अपने एम्प्लॉयर को अनाप शनाप बोलने का? मतलब तो कुछ नहीं है, लेकिन क्या करूँ, यही ज़ुबान तो आपको पसंद कर, आप पसंद करते हैं। कौन सी ज़ुबान? यही बेहुदा, घटिया, गटर वाली। मैं बेहुदा, घटिया, गटर वाली ज़ुबान बोलता हूँ। आपका खुद का क्या ख्याल है? रजनी, मैं दांत पीसता हुआ बोला, एक नंबर की कमबख्त औरत है तू। करेक्शन 167th टाइम, मैं औरत नहीं हूँ और मैं एक नंबर की नहीं हूँ, लेकिन कमबख्त है, कबूल करती है। अब छोड़िए ये बातें, वरना इन्हीं में शाम और शाम से सवेरा हो जाएगा। तुझे क्या, इन्हीं बातों की तो मैं तुझे तनख्वाह देता हूँ। नहीं नहीं, वो कदरन संजीदा हुई। तनख्वाह तो आप मुझे काम की ही देते हैं, इसलिए बताइए क्या कर रहे हैं ताकि मैं आपका हाथ हाथ बढ़ा सकूँ। इनकम टैक्स रिटर्न में मगज पच्ची कर रहा हूँ, कमबख्त कुछ पकड़ में ही नहीं आ रहा। क्या पकड़ में नहीं आ रहा? यही कि कितना टैक्स जमा कराऊँ, किस हिसाब से टैक्स की रकम निर्धारित करूँ। इतने से काम के लिए मगज पच्ची की क्या ज़रूरत है? उसके लिए तो एक सीधा सरल फॉर्मूला है जिसमें जिसमें कि टैक्स का किसी का भी, आपका तो ख़ास तौर से मसला चुटकियों में हल किया जा सकता है। क्या फॉर्मूला है? देखिए। वो बड़े इत्मीनान से बोली, पहले तो आप अपने पर निर्भर व्यक्तियों को गिनिए। कोई भी नहीं है, तन्हा हूँ इस दुनिया में। मेरा मतलब है जब तक कि तू काबू में नहीं आ जाती। वो ख्वाब तो अभी देखते रहिए। बहरहाल बात आपकी इनकम टैक्स रिटर्न की हो रही थी। हाँ, अपने पर निर्भर व्यक्तियों में आप दो कुत्ते, तीन बिल्लियाँ, पंद्रह बहन जियो और दो नाया नाजायज़ बच्चों को शुमार कर सकते हैं। यूँ हासिल हुई संख्या को आप, आप अपनी उम्र से गुणा कीजिए और उत्तर में से अपनी उस फिएट का नंबर घटा दीजिए जो कि हीरा ईरानी के कत्ल वाले केस के दौरान एक्सीडेंट में बर्बाद हो गई थी। अब इस रकम में से उन केसों की तादाद को घटाइए। इतने तीस मार खां बनने के बावजूद आप हल न कर सके। उसे अपने फ्लैट वाली कोठी के नंबर से भाग कीजिए और उसमें अपनी नई सिल्वर मारुति के चेसिस का नंबर जोड़ दीजिए। यहाँ तक समझ गए? मेरा सर स्वयं भी सहमति से हिला। गुड, वो संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाते हुए बोली। अब जो संख्या हाथ में है उसमें से मेरी, घर की नौकरानी की और उस ड्राइवर की जो आपने कभी रखा ही नहीं था, सालाना तनख्वाह घटाइए, उसमें अपने कामयाब केसों की संख्या जोड़िए और अपनी कमीज़ के कॉलर के नाम से भाग कीजिए। कुल जमा जितनी मर्तबा गिरफ्तार हुए हैं उस फिगर को इसमें जोड़िए। जवाब में से अपने जूते का नाप घटा दीजिए।
यूँ हासिल हुई संख्या को अपनी ग्रोस इनकम मानते हुए इसमें से उन गर्भपातों की संख्या घटाइए जिनका बिल वक्त वक्त आप पर आपको भरना पड़ा। अब आखिर में इसमें अपना वज़न और ब्लड प्रेशर जोड़िए और उम्र से भाग कर दीजिए। यूँ हासिल संख्या के बराबर की रकम अपनी डे इनकम टैक्स के तौर पर सरकारी खजाने में जमा करनी होगी। मैं भौचक्का सा उसका मुँह देखता रहा। इजी वो बड़े शान से बोली, दफ़ा हो जा, मैं भड़क कर बोला। यस बॉस वो एक फौजी की तरह अबाउट टर्न करती हुई बोली your word is my command और आज की तारीख में मुझे दोबारा शक्ल ना दिखाना। सिर्फ़ आज की तारीख में? कम से कम ये पूरा महीना तो आउट यस सर अपनी ज़बरन फूटती हँसी को दबाते हुई वहाँ से बाहर निकल गई। मैंने झुंझलाते हुए हाथ में थमा पेन सामने फैले कागजात पर फेंका। कागजात परे सरकाए और कोट की जेब से एक डनहिल का पैकेट निकालकर एक सिगरेट सुलगा लिया। आपकी जानकारी के लिए मैं इनकम टैक्स के सख्त खिलाफ हूँ। टैक्स भरने के ख्याल से ही मुझे कुछ होने लगता है, इसलिए उसके हिसाब खाते में मेरा दिल नहीं लगता। और जिस काम में दिल ना लगता हो, वो क्या आसानी से किसी किसी के सिरे पहुँचता है? वैसे भी टैक्स ठीक से भरो तो हालत यतीम खाने जैसे हो जाती है, और अगर गलत भरो तो जेल जैसी हो जाती है। जब भी देश में नई नई सरकार बनती है तो उसका नया वित्त मंत्री इनकम टैक्स भरने की प्रक्रिया के सरलीकरण की ज़रूर करता है। इसी परंपरा को कायम रखते हुए नए वित्त मंत्री ने घोषणा की है कि भविष्य में इनकम टैक्स फॉर्म सिर्फ़ एक पेज का होगा। आपके खादिम का कहना ये है कि एक पेज की, पेज का भी किस लिए? एक पेज भी भरना कोई आसान काम है? जबकि टैक्स पे, टैक्स पेयर की गिरह की काटनी है तो क्यों ना टैक्स रिटर्न का फॉर्म सिर्फ़ तीन लाइनों का बनाया जाए कि इस प्रकार हो सकती है। पिछले साल कितना कमाया, कितना बाकी बचा। पैरा नंबर दो की रकम सरकारी खजाने में जमा कराइए। इजी मैंने सिगरेट का एक लंबा कश लगाया और नाक से धुएँ की दो नाली छोड़ी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अपने खादिम को भूले नहीं होंगे। लेकिन अगर किसी वजह से ऐसा हो गया हो तो खासकर अपना बायोडेटा फिर पेश करते हैं। यूएस ट्रूली को सुधीर कोहली कहते हैं। बंदा प्राइवेट डिटेक्टिव यूनिवर्सल इन्वेस्टिगेशन विशाल भवन, चौथी मंजिली, नेहरू प्लेस, नई Delhi one one zero zero one nine के उस दुर्लभ धंधे से ताल्लुक़ रखता है, जो हिंदुस्तान में अभी ढंग से जाना पहचाना नहीं जाता। लेकिन इसे आप कुदरत का करिश्मा कहे या खासकार का। दिल्ली शहर में आपके खादिम की बतौर प्राइवेट डिटेक्टिव अच्छी खासी पूछ है।
तंबाकू और आलू की तरह प्राइवेट डिटेक्टिव भी पहले हिंदुस्तान में नहीं होते थे, लेकिन अब होने लगे हैं। बहुतायत में तो नहीं, लेकिन होने लगे हैं। तभी मेज़ पर रखे फ़ोन का बज़र बजा। मैंने हाथ बढ़ाकर रिसीवर कान से लगाया और बोला, यस, पतंग आई है, रजनी बोली। क्या? बहन जी आपसे मिलना चाहती है। कहाँ है? यही है। और ये वाहिद तबाही तो उसके सामने बक रही है? पतंग? बहन जी जैसे नामों से? वो परे खड़ी है, मेरी तरफ़ पीठ करके, सुन नहीं सकती। पीठ करके क्यों? अब मैं क्या कहूँ? ज़रूर उससे खुशफहमी होगी कि वो आती उतनी अच्छी नहीं लगती जितनी जाती लगती है, नो? इन मामलों में मेरा ज्ञान बहुत सीमित है, जबकि तू खुद बहन जी है। लगे बहकने, क्या चाहती है? मैंने क्या चाहना है सिवाय इसके कि अरे तेरी चाहत की किसी फ़िक्र है, मैं उस लड़की की बात पूछ रहा हूँ जो लड़की मैंने कब कहा? तो क्या अम्मा है? हो सकती है। नहीं हो सकती। होती तो तू उसे माता जी कहती, पतंग ना कहती। यकीनन बहुत आला दिमाग पाया है आपने। मुझे आपकी सेक्रेटरी होने पर नाज है। बातें मत बना, बोल क्या चाहती है? तू नहीं वो। बताया तो आपसे मिलना चाहती है। क्यों? ये भी कोई पूछने की बात है? यानी कि क्लाइंट है? हाँ। पेइंग कस्टमर है? आप वैसे ही कोई हिसाब किताब नहीं कर लेंगे तो है। फिर भी उसमें इंतज़ार करा रही है, फ़ौरन यहाँ नहीं भेज रही उसे। सॉरी सर। फ़ोन बंद हुआ। एक मिनट बाद बीच का दरवाज़ा खुला और मेरे कक्ष में एक युवती ने कदम रखा। तत्काल आदत से मजबूर मैं अपनी खुर्दबीनी निगाह ने से उसे नक से शिख तक निहारने लगा। जो मुझे दिखाई दिया वो काफ़ी तसल्ली बख्श था, बहुत काफ़ी निगाहों को सुकून पहुंचाने वाला था। सरकार मर्द की आमदनी पर टैक्स लगाती है, जबकि वो उसकी लार टपकती नीयत पर, उसके नदीदेपन पर टैक्स लगा सके तो कहीं ज़्यादा रेवेन्यू अर्जित कर सकती है। ऐसा हो जाए तो सरकार को टैक्स कलेक्टर भी न रखना पड़े। परी चेहरा दोषी जाए ऐसे कामों को सरकार के लिए फ्री में इंतज़ाम कर सकती है। बहरहाल शुक्र है कि दीद पर कोई टैक्स नहीं, इसलिए मैंने भी जी भर के उसकी खूबसूरती का रसपान किया। वो कोई पच्चीस साल की गोरी रंगत वाली युवती थी जो कि कद से साढ़े पाँच फुट से किसी कदर कम नहीं थी। वो सफ़ेद रंग की टाइट जीन और सफ़ेद धारियों वाला टॉप पहनी थी। कानों में वो इतने बड़े सोने के बाले पहने थे कि कोई जिमनास्ट चाहता तो उसके साथ झूल कर सकता था।
उसके चेहरे पर सलीके का मेकअप दिखाई दे रहा था और वैसे ही सलीके से बाल कटे हुए थे, जिनमें कि एक धूप का चश्मा फंसा हुआ था। उसके नितंब भारी थे, कमर पतली थी और छातियाँ इतनी भरी भरी पुष्ट और सुडौल थी कि निगाह सबसे पहले वही पड़ती थी। आजू बाजू भटक भी जाती तो लौटकर वही आती थी। मिस्टर कोहली, वो संदिग्धी संदिग्धी से बोली। मैं हड़बड़ाया। बड़ी मेहनत से मैंने उसके स्थल पर से निगाह उठाई और उठकर खड़ा हुआ। इन पर्सन होठों पर स्वागतपूर्ण मुस्कुराहट लाता, सिर नवाता मैं बोला, मेरा नाम प्रिया सिब्बल है, मुझे आपकी प्रोफेशनल कंसल्टेशन की ज़रूरत है। मेरी, यानी कि एक प्राइवेट डिटेक्टिव की? जी हाँ। You have come to the right place, sit down please. Thank you. वो मेरी मेज़ के सामने लगी विजिटर्स चेयर्स में से एक पर बैठ गई। मैं भी वापस अपनी कुर्सी पर ढेर हुआ। सिगरेट का कोई और कश लगाए बिना ही मैंने उसे आश्रय में झोंक दिया और अपलक उसे देखने लगा। उसने कुर्सी पर बैठते ही दो तीन बार यूँ पहलू बदला जैसे चेक कर रही हो कि कौन सी पोजीशन में कुर्सी सबसे ज़्यादा आरामदायक थी। बालों में उंगलियों की उंगलियों की कंघी फिराकर उन्हें व्यवस्थित किया। धूप के चश्मे को बालों से निकाला और फिर वापस वहीं खोस दिया। बड़ी नज़ाकत से आँख, नाक, कान वगैरह को यूँ छुआ जैसे तस्दीक कर रही हो कि हर ऑर्गन अपनी निर्धारित सही जगह पर है। स्कीवी के गिरबान में एक उंगली डालकर उसे गोल घुमाकर पता नहीं क्या व्यवस्थित किया। उसके निचले भाग को भी वैसा ही ट्रीटमेंट दिया। आखिर में गहरी सांस ली, फिर जबरन मुस्कुराकर मेरी तरफ़ देखा। लगे हाथों मैंने राय पेश की, नब्ज़ और दिल की धड़कन भी चेक कर लेती। वो किस लिए? वो सकपकाई, ताकि मुकम्मल मुकम्मल तस्दीक हो जाती कि सब कुछ नॉर्मल था। उसने उलझनपूर्ण भाव से मेरी तरफ़ देखा। ऐसी ही होती है तकरीबन औरतें, डम, सेंस ऑफ़ ह्यूमर से पूरी तरह कोरी। तो मैं बोला, शुरू करे? क्या? वो बोली, तौबा। कबड्डी, बॉक्सिंग, कुश्ती, डांस, कोई भी ऐसा काम जो दो जने कर सकते हो। उसके चेहरे पर फिर उलझन के भाव आए। उसने एक बार फिर वो तमाम क्रियाएँ दोहराई जो उसने कुर्सी पर बैठते ही की थी और फिर बोली, मिस्टर कोहली, मैं आपकी प्रोफेशनल सर्विसेज हासिल करने की मंशा से आई थी। शुक्र है याद आ गया आपको कि आप यहाँ क्यों आई थी। आप फ़ौरन एक तफ, तफ्तीश शुरू करने के पोजीशन में हैं।
आप फ़ौरन मेरी फ़ीस भरने के पोजीशन में हैं? क्या फ़ीस है आपकी? पाँच हज़ार रोज़ का जमा खर्च है। मिनिमम चार्जेस एक हफ़्ते की फ़ीस यानी पैंतीस हज़ार रुपये। काम भले ही तीन दिन में जाए या तीन घंटे में हो जाए। हफ़्ते में ना हो पाए तो? तो फिर अगले हफ़्ते की फ़ीस पैंतीस पैंतीस हज़ार रुपये और। काफ़ी हाई चार्जेस है आपके। जी हाँ क्योंकि मैं असली दशहरी आम हूँ, जो कि मुश्किल से मिलता है और जिसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। नतीजे की कोई गारंटी नहीं कर सकता। अलबत्ता आज तक मेरा कोई क्लाइंट ने मेरे से नाउम्मीद होकर नहीं लौटा। ऐसा ही सुना है मैंने, इसलिए यहाँ आई हूँ। शुक्रिया। काम मामूली है, जल्दी हो जाने वाला है, इसलिए कोई स्पेशल रेट कोड कीजिए। कर देंगे, स्पेशल से भी स्पेशल रेट कोड कर देंगे। आपके रेट से मैचिंग रेट कोड कर देंगे। जी। यानी कि हींग लगे ना फिटकरी, रंग चौका। मैं अभी भी नहीं समझी। मैडम नाई नाई से हजामत के पैसे नहीं लेता, मोची मोची से जूता गांठने के पैसे नहीं लेता। मालूम? मालूम, लेकिन जब आप मेरे से चार्ज नहीं करेंगी तो आप मेरे से चार्ज करने का मुँह बनेगा भला? तत्काल तत्काल उसके चेहरे ने रंग बदला। मिस्टर कोहली? फिर वो तिरस्कार पूर्ण स्वर में बोली, yes madam, you have nasty mind. तारीफ़ का शुक्रिया, आपकी फ़ीस आपको कल मिल जाएगी। वाह, फिर तो बात ही क्या है। अब सुनिए मैं क्या चाहती हूँ। फरमाइए, काम मामूली है। काटना भी मामूली काम ही होता है, लेकिन काटता है, जो काटता है वही जानता है कितना मामूली होता है। मेरा पति गृहस्थ जीवन के स्थापित रास्ते से भटक रहा है, यानी किसी गैर औरत के फिराक में है। हाँ। मेज़ के ऊपर वो मुझे जितना दिखाई दे रही थी उतनी पर मैंने कई बार ललचाई निगाह फिराई और फिर बोला, यकीन नहीं आता, यह हकीकत है। किस पर नज़र इनायत है आपके पति की? मालूम नहीं। तो फिर ये कैसे मालूम कि ऐसा हुआ है? पति पत्नी के बीच कोई वो है? मेरा दिल गवाही देता है, मेरे पति के बदले हाव भाव गवाही देते हैं। ऐसे मामलों में एक खास घंटी बजती है, वो बीवियों को सुनाई दिए बिना नहीं रहती। आई सी। मैं नहीं जानता कि मेरे, मैं नहीं जानती कि मेरे पति का दिल किस किस पर आया है, लेकिन मैं ये दावे के साथ कह सकती हूँ कि ऐसी कोई औरत ज़रूर है। जानने की कोशिश नहीं की? वही कोशिश तो अब कर रही हूँ, तभी तो यहाँ आई हूँ। यहाँ आने के पहले कोई कोई कोशिश नहीं की? नहीं, नहीं की। वजह? मेरी ऐसी कोई कोशिश मेरे पति की निगाहों में आ सकती थी। बात कुछ न निकलने पर मुझे बहुत शर्मिंदा होना पड़ता। जब आपका दावा है कि दावा है, फिर भी मैं रिस्क नहीं लेना चाहती।
आप प्रोफेशनल हैं, नामचीन प्राइवेट डिटेक्टिव है। जिस होशियारी से आप इस इस काम को अंजाम दे सकते हैं, वो मेरे बस की बात नहीं है। मे बी राइट यानी कि आप इस बात का कोई सबूत नहीं चाहती। मेरा पति एक ट्रेड कॉन्फ्रेंस में शामिल होने के लिए आज शाम ठीक आठ बजे पार्क होटल में पहुंचेगा। आप पौने आठ बजे के करीब मुझे पार्लियामेंट स्ट्रीट के कनॉट प्लेस की ओर वाले सिरे पर मिलेगा। मैं फासले से आपको अपने पति की शिनाख्त करवा दूँगी, फिर आप मेरे पति के पीछे लगे, लग सकते हैं। मैं नहीं। क्या मतलब? ऐसा फुटवर्क अमूमन मैं खुद नहीं करता। ये काम मेरा एक भरोसे का आदमी करेगा। वो कौन हुआ? उसका नाम हरीश पांडे है। निर्धारित वक्त पर वो मेरे साथ आएगा। वो काम तो वो काम ठीक से तो कर लेगा। वो बहुत काबिल, बहुत तजुर्, तजुर्बेकार आदमी है, इसलिए मेरा जोड़ीदार है। और फिर उसने जो कुछ करना है, मेरी हिदायतों के मुताबिक ही करना है। मेरी बताई स्ट्रैटेजी पर अमल करते हुए करना है। ओह, आप उस बाबत निश्चिंत रहिए। काम में कोई कोताही नहीं होगी, नतीजा भी चौकस और तुर्त फुर्त निकलेगा। मिस्टर कोहली, जब तुर्त फुर्त का भी आश्वासन है तो फिर कोई स्पेशल फ़ीस मुकर्रर कीजिए। शादी को कितना अरसा हुआ है? वो हड़बड़ाई, ये क्या सवाल हुआ? फिर बोली, कितना अरसा हुआ है? यह कोई दो साल? हैरानी है कि आप जैसी परी चेहरा हसीना से, आप जैसी तौबा शिकन हुस्न की मलिका से पति दो साल में बेजार हो गया? मुझे खुद हैरानी है। तभी तो मैं उस औरत के बाबत जानने के लिए मरी जा रही हूँ जिसने मेरे पति का सिर घुमा दिया। आपकी उम्र कितनी है? आपका क्या अंदाज़ा है? वो तनिक इठला कर बोली, चौबीस, पच्चीस, बड़ी हद छब्बीस। ठीक है आपका अंदाज़ा, पच्चीस की हूँ मैं। और आपके पति? छियालीस के। काफ़ी फ़र्क है आप दोनों की उम्र में। चलता है आजकल, वो लापरवाही से बोली। औरतों के रसिया है सिब्बल साहब। पहले तो नहीं थे, होते तो शादी नहीं करती। यह कोई हालिया डेवलपमेंट है। संपन्न है आपके पति? ठीक है बिज़नेस उनका, पैसे वाले हैं? हाँ। फिर तो हो सकता है कि वो वो ही ज़बरन उसके पीछे पड़ी हो। हो सकता है। ऐसा है तो पता लगाइए। ऐसा निकला तो मैं उस कमीनी का मुँह झोंस दूँगी। बढ़िया। बात स्पेशल फ़ीस की हो रही थी। बीस हज़ार, खास आपके लिए, पैकेज डील। काम भले एक दिन में या एक महीने में। शुक्रिया शुक्रिया मिस्टर कोहली।
बस मुँह ज़बानी। और कैसे? सोचिए। मैंने तो सुना है खूबसूरत औरतों का शुक्रगुजार होने के बहुत तरीका, होने के बहुत तरीके आते हैं। You do have a nasty mind mister mister Kohli. इस बार वो बात उसने गुस्से या तिरस्कार से न कही, इटलाकर कही। तारीफ़ का फिर से फिर से शुक्रिया, मैं बोला। लेकिन बात शुक्रगुजार होने की हो रही थी। अब गाड़ी को ज़रा आगे सरकने दीजिए, फिर उस बाबत भी कुछ बात, कुछ देखेंगे और सोचेंगे। सोचेंगे और कुछ करेंगे। चलिए, ऐसा ही सही। बाल बच्चों की क्या पोजीशन है? अभी कोई नहीं है। होने वाला भी नहीं लगता। मैं उसकी पतली कमर को निहारते हुए बोला, काफ़ी पारखी नगर निगाह है आपकी। औरतों के मामले में मेरी एक निगाह बहुत भीतर तक खबर ले आती है। लिहाजा एक्सरे विजन पाया है आपने? जी हाँ तभी तो डिटेक्टिव का धंधिया, धंधा इख्तियार किया है। गुड। उसने अपना पर्स खोला और उसमें से सौ सौ की एक गड्ढी निकाल कर मेरे सामने मेज पर डाली और बोली, ये दस हज़ार रुपये आपका बतौर डाउन पेमेंट कबूल कीजिए। बाकी रकम मैं आपको आज शाम की मुलाकात के वक्त दे दूँगी या कल भिजवा दूँगी। नो प्रॉब्लम। मैंने उसके सामने एक पैड और बॉल पेन रखा। इस पर आप अपना नाम, पता और टेलीफोन नंबर लिख दीजिए। वो किस लिए? वो सक पकाई। रसीद बनाने के लिए, कॉन्टैक्ट बनाने के लिए, भविष्य में संपर्क बनाने के लिए, रिपोर्ट भेजने के लिए। नाम पता वगैरह मैं लिख देती हूँ। वो अपनी पैड अपनी तरफ़ तरफ़ घसीटती हुई बोली, लेकिन रसीद की कोई ज़रूरत नहीं है। कॉन्टैक्ट की ज़रूरत नहीं, रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं नहीं, और संपर्क भी मैं बनाकर रखूँगी। कैसे? मैं गाहे गाहे फ़ोन करती रहूँगी। ओह, मैं यूँ बोला जैसे मुझे नाउम्मीदी हुई हो। फ़ोन करती रहूँगी। मिस्टर कोहली, आगे आगे देखिए होता है क्या। आगे आगे ही देख रहा हूँ। मैं उसके उन्नत वक्ष पर निगाहें गड़ाता हुआ बोला। मेरी लार टपकती निगाह से बेखबर उसने पैड पर तेज़ी से कुछ शब्द घसीटे और फिर उसे परे सरखा कर उठ खड़ी हुई। अब मैं चलती हूँ, वो बोली। शाम को मुलाकात होगी। मैंने सहमति से सिर हिला दिया। वो वहाँ से रुखसत हो गई। उसके जाते ही रजनी बीच के दरवाजे की चौखट पर प्रकट हुई। लूट नहीं गई? वो बोली। क्या? पतंग जो अभी हवा में लहराती यहाँ से उड़ती चली गई? ऐसे कैसे चले जाएगी? मैं शान से बोला। अभी ज़रा ढील दी है तजुर्बेकार पतंगबाजों की तरह, जो कि पहले ढील देते हैं, फिर खींचते हैं।
उम्मीद अफजा और मुकम्मल तौर के काबू में। फिर तो बधाई हो, बधाई कबूल। अब बहन जियों के तादाद में एक नया नग इजाफा कर लीजिएगा, वरना तमाम की तमाम इनकम टैक्स रिटर्न गलत हो जाएगी। मैं दो का कर लेता हूँ। दूसरी कौन? तू? मैं पतंग नहीं हूँ। होती तो आप कब के लूट चुके होते। इसी बात का तो अफसोस है। इत्मीनान से बैठकर अफसोस मनाई है, क्योंकि मैं जा रही हूँ, यही बताने आई थी। जा रही है? कहाँ जा रही है? घर और कहाँ? जहाँ की छुट्टी के बाद जाया जाता है। अरे, मैं वॉल क्लॉक पर निगाह डालता हुआ बोला, हो भी गया छुट्टी का टाइम? पता ही नहीं चला। बहन जी की सोहबत में ऐसे ही होता है। सीधी घर जाती है? और कहाँ जाऊँ? कई जगह है, तू हामी भर दो चार से मैं आज ही दो चार कर, कराता हूँ तुझे। मैं सोचूँगी इस बाबत। सोचेगी? चिट्ठी लिख देना जब सोच चुकी हो। फैक्स कर दूँगी क्योंकि चिट्ठियों वाले महकमे में आजकल हड़ताल है। अब जा भी चुक। आज्ञा शिरोधार्य, शुभरात्रि विट घटोत्कच, मेरी हँसी छूट गई। वो अपनी निश्चल हँसी को फूल बिखेरते वहाँ से विदा हो गई। शाम को निर्धारित समय पर, निर्धारित स्थान पर मैं हरीश पांडे के साथ मौजूद था। हरीश पांडे पचास साल का हट्टा खट्टा तंदुरुस्त आदमी था, जो कि मुश्किल से चालीस का लगता था। वो रिटायर्ड फौजी था और आजकल एक शराब के स्मगलर के पास काम करता था। उसका वहाँ कामकाज ऐसा था कि उसके पास काफ़ी वक्त खाली होता था, या वो बवक्त ज़रूरत काफ़ी वक्त खाली कर लेता था, इसलिए मेरे बुलावे पर दौड़ आता था। वो मेरा पसंद पसंदीदा लेगमैन था, जिसकी तरफ़ तरफ़ से मुझे आज तक नाउम्मीद ना होना पड़ा। वो हमारे से दस मिनट बाद, यानी कि आठ बजने में पाँच मिनट पर वहाँ पहुँची। वो एक काले शीशे वाली काली एम्बेसडर में सवार थी, जो कि उसने सड़क के पार खड़ी की थी, और उसका हॉर्न बजाकर उसने हमारा ध्यान अपनी तरफ़ आकर्षित किया। हम सड़क पार करके एम्बेसडर के करीब पहुँचे। मैं कार में उसके पहलू में और पांडे पीछे बैठ गया तो उसने कार को आगे बढ़ाया। अगले चौराहे से यू टर्न लेकर वो कार का वापस पार्क होटल के सामने लौटा कर आई। उसने कार को होटल के कंपाउंड में ले जाकर पार्किंग में ऐसी जगह खड़ा कर दिया, जिसके कि एक सामने होटल का लॉबी और शीशे का दरवाज़ा था। तब मैंने पांडे से उसका परिचय करवाया। उसने मशीनी अंदाज से गर्दन हिलाकर परिचय स्वीकार किया और फिर स्टीयरिंग थपथपाती सामने देखती खामोश बैठी रही। आठ बजकर पाँच मिनट पर वो शख्स एक टैक्सी पर सवार वहाँ पहुँचा, जिसके दर्शनों के अभिलाषी हम वहाँ मौजूद थे।
टैक्सी से उतरकर जब वो ड्राइवर से भाड़े का हिसाब कर रहा था, तब मैंने और पांडे दोनों ने गौर से उसे देखा। ये है आपके पतिदेव, मैं बोला। प्रिया ने सहमति से सिर हिलाया। लक्ष्मीकांत सिब्बल। हाँ। मैंने नोट किया था कि वो एक मामूली शक्ल सूरत वाला, मज़बूत जबड़ों और बड़े बड़े कानों वाला, क्लीन शेप्ड आदमी था। उसके बाल कनपटियों पर से सफ़ेद थे और पोशाक जो वो पहने था वो निहायत ही मामूली था। एक फाइव स्टार होटल के कॉन्फ्रेंस में शामिल होने आए किसी एक्सपोर्टर के काबिल तो बिल्कुल नहीं था। मैंने वो बात प्रिया से कही तो वो लापरवाही से बोली, बहुत बिज़ी रहते हैं, कपड़े बदलने घर नहीं जा सके होंगे। मैं आश्वस्त न हुआ, लेकिन मैंने प्रतिवाद भी नहीं किया। सिबिल टैक्सी से फारिग होकर लॉबी लॉबी के झूलते शीशे के दरवाजे की ओर बढ़ा और दरबान ने तत्काल उसके लिए दरवाज़ा खोला। वो भीतर दाखिल हुआ और सीधा लिफ्टों की ओर बढ़ा। कुछ क्षण बाद एक लिफ्ट में सवार होकर वो हमारी निगाहों से ओझल हो गया। अब? प्रिया बोली, अब क्या? मैं बोला, मेरा काम तो ख़त्म हो गया। अब मेरी तो यही यहाँ मौजूदगी बेमानी है ना? नो? यस। तो मुझे इजाज़त दो। ठीक है। तुम्हारा बाकी पैसा मैं साथ नहीं ला सकी, लेकिन वो कल तक तुम्हारे ऑफ़िस ज़रूर पहुँच जाएगा। नो प्रॉब्लम। वो खामोश रही। मैंने कार का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलने का उपक्रम किया। ठिठका, फिर वापस उसकी तरफ़ घूमा। अब क्या है? वो अनमाने भाव से बोली। तुम कहती हो कि संपर्क खुद बनाकर रखोगी, यानी कि गाहे बगाहे फ़ोन करती रहोगी। मुझे इस बात से कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन मेरा जाती तजुर्बा है कि ऐसे मामलों में फ़ील्ड ऑपरेटर को, जो कि मौजूदा केस में पांडे है, इमरजेंसी में भी क्लाइंट के हित में ही क्लाइंट से फ़ौरन संपर्क संपर्क साधने की ज़रूरत आन पड़ सकती है। तो पांडे का तुम्हारे से इंस्टेंट कांटेक्ट का कोई ज़रिया होना चाहिए, ऐसा कोई ज़रिया नहीं है। ठीक है, नहीं है तो नहीं है। मैंने कार से बाहर कदम रखा। पांडे ने भी मेरा अनुसरण किया। सुनो, एकाएक वो बोली। मैं ठिठका। मैंने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ़ देखा। उसने कार के ग्लोव कंपार्टेड कंपार्टमेंट में से एक बॉल पेन और एक कागज़ का पुर्ज़ा बरामद किया। उस पर कुछ अंक घसीटे और फिर वो पुर्ज़ा मेरी तरफ़ बढ़ाती हुई बोली, ये एक मोबाइल फ़ोन का नंबर है जिस पर मैं उपलब्ध हूँ, लेकिन इसे एक्सट्रीम इमरजेंसी में ही इस्तेमाल करना। ठीक है। मैं पुर्ज़ा थामता और उसके आगे पांडे की तरफ़ बढ़ाता हुआ बोला। प्रिया अपनी कार पर वहाँ से रुखसत हो गई। पीछे मैंने अपना डनहिल का पैकेट निकाला, एक सिगरेट पांडे को दिया, एक खुद लिया और बारी बारी दोनों सिगरेट सुलगाए। कर लेगा? मैं बोला। क्या मुश्किल है? पांडे लापरवाही से बोला। मैंने कोई पहली बार ऐसा किया है काम?
बढ़िया तो मैं चलूँ? ज़रूर चल, लेकिन कोई चंदा तो दे। मैंने उसे दो हज़ार रुपये दिए। मैंने उससे हाथ मिलाकर बड़ी आत्मीयता से दूसरे हाथ से उसकी पीठ थपथपाकर उसकी हौसला अफजाई की और फिर वहाँ से रुखसत हो गया। हरीश पांडे से वो मेरी आखिरी मुलाकात थी।